हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे, है ना, और अच्छे रीति से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज हम लोग, कल हमने देखा था कि मुगल वंश के बारे में अध्ययन किए, है ना, और आज हम लोग झारखंड के इतिहास का आधुनिक इतिहास को लेके हम लोग कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को लेके करेंगे, है ना, देखेंगे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, हर एक झारखंड स्तरीय एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए पहला क्वेश्चन आपके सामने है जो मुगल वंश से संबंधित है, पर ये मैंने क्वेश्चन इसलिए रखा क्योंकि औरंगजेब की मृत्यु के बाद ही मुगल वंश कमज़ोर हो गया और धीरे धीरे करके उसका अंत हो गया। तो पहला क्वेश्चन यही है कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई, है ना। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? 1707 ईस्वी में, ठीक है, ये याद रखिएगा, 1707 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद किस नागवंशी शासक ने मुगलों को कर देना बंद कर दिया था? किस नागवंशी शासक ने? यदुनाथ शाह ने, है ना। यदुनाथ शाह ने मुगलों को कर देना बंद कर दिया था। क्यों बंद कर दिया था? क्योंकि जब औरंगजेब की मृत्यु हुई, वही एक आखिरी शक्तिशाली शासक थे, पर उसके बाद जितने भी शासक आए वो उतना आ, मजबूत नहीं रहे, है ना, वो साम्राज्य को सुरक्षित नहीं कर पाए, तो वे कमज़ोर थे। जो राजा जो बने औरंगजेब के बाद वो कमज़ोर थे, पर जिसका स्थानीय शासकों ने उन्हों उनको कर देना क्या कर दिया, बंद कर दिया। उन्हीं में से एक था नागवंशी वंश, ठीक है, जिसने कर देना बंद कर दिया। और किसने? यदुनाथ शाह ने। अगला क्वेश्चन है, यदुनाथ शाह ने राज्य की सुरक्षा के लिए अपनी राजधानी दोशा से कहाँ ले गए? यदुनाथ शाह जो थे उसने सुरक्षा के मद्देनज़र अपनी राजधानी दोशा से कहाँ ले गए? पालकोट ले गए, ठीक है, पालकोट ले गए। क्योंकि क्यों ले गए? क्योंकि यदुनाथ शाह पर जब वे अपनी राजधानी दोशा बनाए थे तो वहाँ पे बहुत सारे आक्रमण होते थे, है ना, बहुत सारे आक्रमण होते थे। बिहार के सूबेदार जो थे सर बुलंद खान, है ना, ये कौन? सर बुलंद खान, है ना, सर बुलंद खान उन पे बहुत आक्रमण किए और उसी के डर से फिर यदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी कहाँ ले गए? पालकोट। और ये पालकोट है सिमडेगा जिला में, ठीक है, सिमडेगा।
सिमडेगा जी, सिमडेगा में ये स्थित है, ठीक है। माफ कीजिएगा, ये सिमडेगा में नहीं, सिमडेगा में नहीं, गुमला में ही है, है ना, गुमला में है जो सिमडेगा मार्ग पे है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस चेरो शासक ने 1719 ईस्वी में, कब? 1719 ईस्वी में टोरी परगना पर अधिकार कर लिया था? किस शासक ने? रंजीत सिंह ने, है ना। रंजीत सिंह ने कहाँ पे टोरी परगना पे, है ना। और ये जो टोरी परगना जो था, टोरी परगना जो था वो नागवंश के अंदर में आता था, ठीक है, नागवंश के अंतर्गत आता था। और उस वक्त पे जब रंजीत सिंह ने आक्रमण करके इस क्षेत्र पर अधिकार जमाया तो उस समय नागवंश का शासक कौन था? यदुनाथ, है ना, यदुनाथ शाह, ठीक है, यदुनाथ शाह थे, ठीक है, तो इतना याद रहेगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, किस प्रथम नागवंशी शासक के समय मरा प्रथम मराठा आक्रमण झारखंड पर हुआ? ठीक है, ये क्वेश्चन पे आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। यदुनाथ शाह, सॉरी माफ करिएगा, उदय शाह, ठीक है, उदय शाह के समय में मराठों ने झारखंड पर आक्रमण किया था, वो भी प्रथम बार, ठीक है। और यहाँ पे ये जो है प्रथम नागवंशी शासक, इसको देख के आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। इसका मतलब है कि कौन सा नागवंशी शासक जो था, जो उसके समय पे, है ना, पहली बार मराठा आक्रमण हुआ था, ये है। आप लोग कंफ्यूज होके प्रथम नागवंशी शासक का मत नाम टिक नहीं कर दीजिएगा, है ना। उदय शाह के समय में प्रथम मराठा आक्रमण हुआ झारखंड में। अगला क्वेश्चन है, हिदायत अली खान ने क्षेत्र विस्तार के लिए किन दो नगरों का निर्माण किया, है ना, किन दो नगरों का निर्माण किया? ये हुसैनाबाद और हैदरनगर, ठीक है, ये दोनों नगर कहाँ है? पलामू जिले में, ठीक है, पलामू जिले में स्थित है हुसैनाबाद और हैदरनगर, ठीक है। और इसका निर्माण कौन कराया था? हिदायत अली खान ने, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, हिदायत अली खान ने अपनी राजधानी कहाँ बनवाई, है ना। जो हिदायत अली खान जो थे उसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? हुसैनाबाद, है ना। जो इस राजधानी इस नगर को खुद हिदायत अली खान ने बनवाया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सरायकेला राज्य की स्थापना किसने की? सरायकेला राज्य की स्थापना विक्रम सिंह ने की, है ना। और ये जो विक्रम सिंह जो थे, विक्रम सिंह जो थे वो पोड़हाट, है ना, पोड़हाट राज्य, है ना, पोड़हाट राज्य से संबंधित हैं, ठीक है। और ये जो विक्रम सिंह हैं उसका पिता का नाम जगन्नाथ सिंह, है ना, जगन्नाथ सिंह। विक्रम सिंह के जो पिता हैं उनका नाम जगन्नाथ सिंह था। और ये जो जगन्नाथ सिंह हैं वो पोड़हाट के राज्य थे, राजा थे, है ना। और ये विक्रम सिंह जो हैं उन्होंने सरायकेला राज्य की स्थापना की है, जो आजकल हम लोग झारखंड का एक अलग जिला के रूप में हम लोग जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में, है ना, सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में अंग्रेज झारखंड के किस क्षेत्र में प्रवेश किए? तो वो होगा सिंहभूम में, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो हमेशा ये क्वेश्चन आता है, है ना, हर बार ये क्वेश्चन देखने को आता है कि झारखंड में अंग्रेज किस क्षेत्र से प्रवेश किए, इस तरह का क्वेश्चन रहता ही है। तो ये होगा सिंहभूम। भले ये भी क्वेश्चन पलट सकता है कि कब हुए, कब प्रवेश किए, है ना, इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दलेल सिंह की मृत्यु कब हुई? जो दलेल सिंह थे उसकी मृत्यु कब हुई? वो हुआ सत्रह सौ चौबीस ईस्वी को। और ये जो दलेल सिंह हैं वो रामगढ़ के, है ना, रामगढ़ के क्या है, राजा थे, ठीक है, रामगढ़ राज्य के राजा थे दलेल सिंह, जिसकी मृत्यु सत्रह सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी। और दलेल सिंह ने ही सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी में नागवंशियों के खिलाफ चेरो रंजीत सिंह की मदद की थी, है ना, इसी राजा ने। क्वेश्चन बन सकता है कि किसने नागवंशियों के खिलाफ चेरो राजा रंजीत सिंह की मदद की थी? दलेल सिंह, है ना। इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये बातों को याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा।
तो आज का क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है, ये भाग एक था। तो हम लोग फिर कल भाग दो लेके आएंगे, जो झारखंड इतिहास आधुनिक इतिहास से संबंधित होगा क्वेश्चन, जो कुछ और भी क्वेश्चंस होंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। तो ये तो आप लोग ये चीज़ को देखिए, हर एक क्वेश्चंस को। आज दस क्वेश्चन हमने देखा है, तो इन सारे क्वेश्चंस को आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़िए। हर एक क्वेश्चन में एक दो क्वेश्चन निकल ही जाता है, है ना। तो इन सब बातों को देखिए और आप लोग अपना ध्यान दीजिए, घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अच्छी रीति से पढ़ाई कीजिए। ठीक है, तो हम लोग कल फिर मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।